यह है M.E. 262 जर्मन इंजिनिरिंग का मार्वल पहला अपरेशनल फाइटर प्लेन इस प्लेन ने नाजी जर्मन इंजिनिरिंग को वर्ल वार 2 में लिटरल एयर डॉमिनेंस दिया था M.262 एडवांस नाजी टेखनोलोजी का सिर्फ एक एक एक्जामपल है World War 2 खताम हो जाती है और हिटलर खुद को अपनी बीवी के साथ बंकर में गोली मार लेता है और नाजी सोल्जर जिन्होंने वार क्राइम किये थे उन्हें एलाइस अपने हसाब से सजा दे देती है अब कई सारे लोगों की जान और एलाइस की डेथ के पीछे नाजी साइंटिस्ट का भी बहुत बड़ा हाथ था दोनों पार्टीज बहुत अच्छे से जानती थी ये वाली वार खता होने के बाद एक दूसरी वार उन्होंनों का इंतिजार कर रही है भली नाजी जर्मनी हार गई हो बड़ जर्मन टेक्नलोजी ने वर्ल्ल वार टू में अपना जलबा दिखा दिया था और इसी जर्मन टेक्नलोजी का फायदा उठाने के लिए आई सारे नाजी साइन्टिस्ट को छिप छिपा कर बचा कर अपने देश युएस से ले आई और जर्मन साइन्टिस्ट को वेपनाईस किया पीरोशीम और नागसाकी पे बॉम गिरने के बद वर्ल वार टू तो खतम हो जाती है पर जपान पे किया गया ब्लास्टिक दूसरी वार चुरू कर देता है अपनी military technology को strong करने के लिए USA काफिया जर्मन साइन्टिस्ट को स्मगल करके USA लाना शुरू कर देता है US government पहले तो कई साइन्टिस्ट जो अमेरिका occupied जर्मनी में रह रहे थे उन्हें छिपा कर USA ले आती है और इन सारे साइन्टिस्ट को बचा के office लाने का काम OSS, Office of Secret Service कर रही थी OSSC जो आगे जाके CIA बन जाता है तो CIA ने काफिर जर्मन साइन्टिस्ट, टेक्नलोजिस्ट और इंजिनियर्स को recruit करना शुरू कर दिया और इन सारे जर्मन लोगों ने भी फटाफट से हामी भर दी ऐसा इसलिए था क्योंकि उनके बस ना बोलने का option नहीं था पूरा जर्मनी तबाओ चोका था और जर्मन साइन्टिस्ट के बस घर, family पैसा कुछ नहीं थे और USA यसी developed country में आना कई लोगों का सपना था 1946 में US President Truman ने officially declare कर दिया कि USA का military department chosen rare mind के immigration को sponsor कर सकती है यानि कि अब धडलले से legally काफे जर्मन साइन्टिस्ट को USA मंगाया जा रहा था और यहांसा operation paper clip की शुरबात हो जाती है यानि दोनों पार्टी एग्रेसिवली जर्मन साइन्टिस्ट को पोच करने की कोशिश कर रही थी यां World War 2 खतम हो जाती है और USA Soviet Union के बीच में पहली स्पेस रेस शुरू होती है और 1969 में Saturn rocket को यूज़ करके Apollo 11 मिशन सक्सेस्फुल होता है और USA स्पेस रेस को जीच जाता है तुम लोग गेस करो Saturn rocket किस ने बनाया था एक जर्मन साइन्टिस्ट ने वर्नर वॉन ब्रॉन इनका बहुत बड़ा हाथ होता है USA को स्पेस रेस जिताने में और यह और भी काफे दो कॉंट्रिबूशन करते है जैसे Redstone rocket, V2 rocket, Jet Propulsion, Guided Missile इन सारे प्रोजेक्ट्स में इनका बहुत बड़ा हाथ था इवन फादरो स्पेस मेडिशन स्ट्रागोल एक जर्मन साइन्टिस्ट उपरेशन पेपर क्लिप के अंडर में USA में काम कर रहे थे उपरेशन पेपर क्लिप 1945 से लेकर 1949 तक मार्केट में चलता है कि USA ने सब कुछी साल के अंदर 1500 से भी जाता है साइन्टिस्ट, टेक्निशन और इंजिनियर्स को जर्मनी से USA स्मगल कर लिया था और आगे जाके जब इस साइन्टिस्ट का काम हो जाता है USA नको USA की सिटिजन्शिप ग्रांट कर देती है 1970 में Operation Paperclip के खिलाफ काफी यादे ट्राइल्स होते है और उस ट्राइल्स में डेक्लेर कर दिया जाता है कि American Military Leaders morally bankrupt है against national security Arthur Rudolph एक जर्मन साइंटिस्ट जो उस ताइम पर नासा का executive था उस पर शक बिठाया जाता है कि वो वर के बाद भी नाजी लोगों के लिए information leak कर रहा था prosecution की डर के मारे Arthur अपनी American citizenship surrender कर देता है और जाके जर्मनी में अपनी बाकी जिन्देगी बिताता है Operation Paperclip ने World War 2 के कुछी साल बाद USA को Global Military Leader बना दिया था और Operation Paperclip ने ये भी बता दिया था तो तुमारा आइडी अच्छा लगा था तुमारे आइडी पर भी वीडियो बना देंगे Instagram को लिए तुम्हें कमेंट सेक्शन में पिन दिख जाए